अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, welcome to my channel urdu novel world. अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। चलिए novel शुरू करते हैं। novel का नाम है दंगल। शमशाद, गेंडी औरत उठ जा, बच्चों को भूख लगी है, खाना दे दे उनको, मुझे चाट चाट कर खा जाएगी ये तेरे पले। सास साहिब अपनी शक्ल मजीद बिगाड़ कर शमशाद बहू पर चढ़ाई करने का सुनहरी मौके पाकर चीखना शुरू हुई थी। शमशाद ने अपने 150 किलोग्राम के वजूद को हल्की सी जुम्बिश दी थी और 50 केजी की एक टांग बमुश्किल हिलाई थी, जिससे सर में मौजूद जुओं में भी सनसनी पैदा हुई थी, जिनको फुलहाल शमशाद ने अपने हाल पर छोड़ दिया था। अम्मा अगर 50 रोटियां बना दोगी आज अपने इन चार पोतों और दो पोतियों को तो कयामत नहीं आ जाएगी। इतनी आसानी से आंख लगी थी मेरी, सोचा था आज अपने साबिका खराटों के सारे रिकॉर्ड तोड़ दूंगी, मगर नहीं, जिसकी अब जैसी पेपई कितनी सास हो वो कहाँ दस घंटे से ज्यादा सो सकता है। शमशाद ने लेटे लेटे आंखें मूंदी ये जवाबी हमला किया था, जिस पर सास ने अपनी शक्ल का ऐसा जाविया बनाया कि अगर कोई बच्चा देख ले तो उसकी नाफ निकल जाए। आए हाय, आज आले वट्टू सब सब बताऊंगी। सास ने धमकी देकर शमशाद की तरफ देखा था, जिसका असर पीनाडोल एक्स्ट्रा की तरह फौरी हुआ था। वो चारपाई से उठना शुरू हुई थी। पूरा आधा घंटा लगाकर शमशाद बैठने में कामयाब हो गई थी। चारपाई की ची चराहे की फिलगशिगाफ आवाजें वहां मौजूद बच्चों और सास साहिब के कानों के पर्दे फाड़ रही थीं। वो सब कानों पर हाथ रखकर शमशाद की तरफ देख रहे थे, जिसका चलना अब जमीन में थरथराहट पैदा करने वाला था। बच्चों ने सहम कर एक दूसरे को पकड़ लिया था। शमशाद हमेशा इसी धमकी पर उठ जाया करती थी। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई सीने पर दोनों हाथों के मुक्के बना बना कर मारती हुई किचन में गई थी। इसने गुस्से से ये बड़ी बड़ी रोटी बनाना शुरू की थी। बच्चों ने दादी की तरफ देखकर थम्स अप और विकटरी का साइन बनाया था, जिस पर दादी ने अपने दांतों से पाक मुंह की नुमाइश की थी। आकर रोटी खा लो डैश बच्चों, खा मर लो। हर बच्चा खुशी से जमीन पर कलाबाजियां मारता किचन की तरफ भागा था। हर बच्चा लगभग पचास पी आर के जी था। ऐसा लग रहा था नायाब नस्ल के पांडों की रेस चल रही है। उनकी दौड़ से जो तेज हुआ पैदा हुई थी, बेचारी दादी को अपनी चारपाई को दोनों हाथों से पकड़ना पड़ा था। बसूरत दीगर उनके हुआ में मुअल्लक होने के कवी उमकन थे। शाम का वक्त था, काली घटा छाई हुई थी, तेज आंधी चलने लगी थी, बारिश किसी भी वक्त आ सकती थी। प्रिहान, मरहाशा, निब्रास, जल और गजलान। शमशाद ने एक ही सांस में अपनी गेंडा फोर्स को पक्का रह था। आखिरी बार पूछ रही हूं, तुम लोगों ने आज सुना है कि नहीं? सारा दिन रोटियां पक्का पक्का कर मेरी नाजुक हाथों में दर्द हो जाता है। इस वक्त थोड़ा सा वक्त मिलता है, तुम वो आपस में दंगल लगाकर गुजार देते हो। अब सो जाओ वरना मैं काली धोती वाले बाबे को बिला लूंगी, वो सालम खा जाएगा तुम सबको रोच करके।
शमशाद बच्चों को धमका रही थी, जिस पर बच्चे सहम कर इस बात में सर हिला रहे थे। शमशाद के दो किलोमीटर पर मुहित चेहरे पर चमक नुमाया थी। शमसी गजलान हिम्मत करके बोला था, जिस पर शमशाद ने इसकी तरफ खून खार नजरों से देखा था। शमसी, तुम हमें रोज जल्दी क्यों सुलाती हो? खुद तुम वट्टू साहिब के साथ रात गए तक खुशगुपियां करती अक्सर पाई जाती हो, फिर हमें क्यों नहीं आपस में खेलने देती? क्या हमारे सीने में दिल नहीं है माँ? इस बात पर सास साहिबा ने दिल ही दिल में अपने हाथी के बच्चे को दाद से नवाजा था और शमसी इस बात पर मसरबैन की तरह मुंह पर हाथ रखकर खीखी करके हंसी थी। सड़ते रहोगे तुम और तुम्हारी दादी मुझसे और वट्टू साहिब से। अब सुना है कि बलाऊं बाबे को। बच्चे अब खौफजदा होकर किसी गोश्त के ढेर की तरह ढेर हो गए थे। शमसी सास के पास आकर बैठी थी। शमसी, मौसम खराब है, वट्टू अभी तक नहीं आया। अम्मा आ जाएंगे, मैं जरा बन सांवर लूं। शमशाद ने पांच किलोग्राम के चेहरे पर जुओं की सलाइड लट को घूमती हुए शर्मा कर कहा था, जिस पर सास का दिल जलकर खाकिस्तर हुआ था। अल्लुए मेरा शी जवान पातर जल्द अज जल्द घर वापस आ जाए। इसी वक्त दरवाजे पर कोई चीज जोर से टुक्कड़ आई थी। लगता है वो आ गए हैं, शमशाद ने अपने एक एक पाव के होंठों को लाल लिपस्टिक से रंगते हुए खुशी से कहा था। वो बावजूद कोशिश के भी दस मिनट से पहले दरवाजे पर नहीं पहुंच पाई थी। मेरा वट्टू मेरी जिंदगी। मगर दूसरी तरफ से मुकम्मल खामोशी थी। वो वट्टू के हमरा अंदर आई थी। ये इस वक्त किसका बच्चा उठा लाई हो बहू? आपका बेटा है अम्मा, बारिश और तेज आंधी में बेहोश हो गया है, लगता है आज हुआ ने ड्राप किया है उनको घर। वो तीन फुटी वट्टू साहिब को अपने एक पिट पर बैठा कर होश में लाने की कोशिश कर रही थी, मगर बेसादे। इस दौरान सास जैसी शक्लें बना रही थी। शमसी का दिल कर रहा था उसके सर पे आग लगाकर मशल बनाकर किसी सियागार को रोशनी बख्श दे। Shamsi Shamsi my life, my healthy wife. Wattu Sahib जो के झलोनगी में बेहोशी की हालत में नींद पूरी कर रहे थे, आहिस्ता आहिस्ता ज़िलब बुड़बुड़ाए थे। उनको झूला झौलाने का काम प्रिहान और जल को दिया गया था। वट्टू साहिब होश में आ रहे हैं, शमसी प्रिहान ने जल को भाग कर बुलाने भेजा था। आए दिन स्टोर में चूहे चीजें कतर रहे थे, जिनसे शमसी सख्त तंग थी। वो चूहे के लिए कड़े की लगाए इसके इसमें फंसने की मुंतजिर दरवाजे के पीछे से चेहरे पर मुस्कुराहट लिए खड़ी थी। वो एक कड़िए की पेटी के नीचे भी लगाकर आई थी। जल के बताने पर वो तेजी से आठ मिनट में वट्टू साहिब के पास पहुंची थी। आज वो दो मिनट पहले पहुंची थी। चिल्लू बच्चों, तुम लोग अब बाहर जाओ, शमसी ने बेशर्मी का अपना पुराना रिकॉर्ड तोड़कर शर्माते हुए कहा था, जिस पर वट्टू साहिब झूले में ही अपना चेहरा छुपा गए थे। वैसे शमसी, हमें novels में जितना बेहया बनाया जाता है, तुम तो हमसे भी चार हाथ आगे हो। शाह ने कमरे में आकर अपनी जबान ठंडी की थी, जिस पर शमसी ने फखर से अपना नामौजूद कॉलर खींचा था। शाह, तुम बस लोफर ही रहना।
शाह ने अपनी तारीफ पर कलाबाजी मारी थी। इसके देखा देखी प्रिहान और जल भी कलाबाजियां मारते कमरे से बाहर निकले थे। मेरे रीछ, शमसी ने बेइख्तियार उनको जाते देखकर कहा था। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर शमसी वट्टू को झूला देती प्यार से करीब आई थी। शमसी, तुम ही मेरी आखिरी मोहब्बत हो, मैं नहीं रह सकता तुम्हारे बगैर, बस मुझे नहीं पता, मैं मरना नहीं चाहता। इस बात पर फर्त जज्बात में गर्क पगली शमसी ने झूला तेज किया था, जिससे झूले का दोपट्टा फटा और वट्टू साहिब चारपाई की हुदूद उबूर करते हुए पैटी के नीचे जा घिसे थे। वट्टू साहिब कुछ और कहिए ना, बस अब बोलते रहे। मुझे खुद से दूर मत करो शमसी, मैं मर जाऊंगा जाना। वट्टू साहिब की आवाज पेटी के नीचे से बराबर आई थी। वैसे ही तो नहीं कहते फिरते सब मेरे प्यारे वट्टू। क्या कहते हैं सब शमसी? मोहब्बत भूल है जाना। शमसी ने अपना नाखून साफ करके इसका सरा चबाकर थूकते हुए कहा था। वो दूसरे हाथ से झूला बराबर हिला रही थी। कड़क की आवाज पर वट्टू साहिब की चीख सुनाई दी थी। पैटी के नीचे मौजूद कड़ेकी ने उनकी टांग पकड़ ली थी, जिस पर वो चला कर बोले थे, Shamsi my life my healthy wife. सास को फौरी तौर पर बिला आ गया, जिन्होंने घुसकर वट्टू को बाहर निकाला और फिर इस दर्द से आज़ादी दिलवाई। सच ही तो कहते हैं माँ जैसा कोई नहीं। सास ने शमसी की इस हरकत पर एक लेटेस्ट शक्ल बनाई थी, जिस पर शमसी का दिल किया आज सास को दरवाजे के ऊपर डंडे के साथ बांध कर नजर बिट्टो का काम ले ले। शमसी के सर के ऊपर एक बुलबुला बना था, जिसमें इसने सास को इस घर के गेट के ऊपर डंडे से बंधे यहां वहां देखते हुए देखा था। शमसी का बुलंद कहका कमरे में गूंजा था, जिससे कमरे में जो वबाल मचा था, बच्चे कमरे से बाहर कलाबाजियां मारते निकल गए थे। सास ने कमरे का दरवाजा पकड़कर खुद को बाहर निकलने से बचाया था, जबकि वट्टू साहिब इस बार खुद पेटी के नीचे भाग कर घिसे थे और एक बार फिर कड़क की आवाज कमरे में गूंजी थी। अम्मा हूं सोने देना शमसी। अम्मा बच्चे स्कूल चले गए हैं और वट्टू साहिब काम पर, मैंने घर का कोई भी काम नहीं किया, ना ही मैंने करना है, क्योंकि मैं हुड हराम हूं और फिलहाल मैं जल्दी में हूं बहुत। शमसी ने सास के चेहरे के तासुरात देखे बगैर ही दरवाजे का रुख किया था। सास जानती थी दस मिनट से पहले ये दरवाजे तक नहीं पहुंचेगी। वो नौ मिनट उनगिने के बाद अगले तीस सेकंड में शमसी के आगे जा खड़ी हुई थी। क्या अम्मा सफेद कपड़ों में पहले ही बहुत खास लग रही हो, ऊपर से इस तरह बदरू की तरह अचानक सामने आ गई हो, तेरा निकाल दिया है मुझ नाजुक हसीना का। शमसी ने दिल पर हाथ रख लिया था। देखा फिर मेरा कमाल Shamsi, don't underestimate the power of सास।
अच्छा अम्मा अब जाने दो, हटो आगे से, खंबा क्यों बन गई हो? सामने जो घर बन रहा है उधर टरिल्ला ईंटें छोड़ने आया है, मैंने लिफ्ट लेनी है, इससे जल्दी में हूं। वो आटे का खाली गट्टू बगलगीर करते हुए सास को हल्की सी फूंक मार कर पीछे करती हुई बोली थी। मगर शमसी मेरी बच्ची, तू इस भारी वजूद का बोझ लिए जा किधर रही है? मैं वट्टू को क्या मुंह दिखाऊंगी अगर तू मर गई तो। इस बात पर शमसी का मौत बिगड़ा था। अम्मा टेलर के पास जा रही हूं, मेरा नाप बदल गया है, वो ठीक करवाने, और मैं क्यों मरने लगी इस सेहतमंद जवानी में भला? जिनकी उम्र हो गई है वो मरे ना। क्या हो गया अब नाप को, अभी दो दिन पहले तो देकर आई थी तुम। अम्मा नजर नहीं आता, डाइटिंग पर हूं, दो दिन से पुतली हो गई हूं। शमसी ने हाथ का डबला बनाकर कहा था। अम्मा हो गई हूं ना स्लिम एंड स्मार्ट। खी खी खी। सास मुंह पर हाथ रखकर हंसी थी। हाँ हाँ चल जा, मेरा पत्थर टरिल्ला स्टार्ट कर लिया है उन्होंने। ओके अम्मा जल्दी इजाहेगी, वो कहकर निकली थी। मोटी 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 भैंस कहीं की बुलके भैंसों की भैंस, हाँ ये सही रहेगा। सास ने मरहा के बने हुए सटपू पर टॉपते हुए इस बात से चिसिसिस ली थी। सास पूरे घर में गदा डालती तसव्वुर में खुद को हेमा मालिनी समझ रही थी। पता नहीं रिमोट कहाँ रख देते हैं ये बुलडोजरी के बच्चे। वो हम वली में गोया हुई थीं। आखिर काफी तरद्दुद के बाद वो मिल गया था। सास ने खुशी से कमर पर दोपट्टा बांधा था। अपना मनपसंद गाना लगाती हूँ। इके लड़ी बद्दू बदी मौका मिले कत कत कल नई किसी ने वीखी मजा लाई आज दी आए है। वो इस गाने पर झूमती फिर रही थीं जब गजलान अंदर कलाबाजी मार कर आया था, जिस पर दादी ने फौरी गाना बंद किया था। दादी एकम चंगे नहीं, गजलान ने लाल आंखों से सर नफी में हिलाते कहा था। नहीं पत्थर वो मैं, तू इतने गुस्से में है कि आंखें ही लाल कर ली हैं। दादी ज्यादा उम्पर्स ना हो, ये आंखें गैरत से लाल हरगज नहीं हुई। फिर मुझे मास्टर जी ने क्लास से मार कर बाहर निकाल दिया है। गजलान बेग उतार कर अब रोने बैठ गया था। मगर क्यों? दादी को तसल्ली हुई थी। मैं बच्चों का लंच खाता पकड़ा गया हूं। गजलान ने मासूमियत से शिकायत की थी, जिस पर दादी ने इसकी बलाई ली थी। शमसी बर्तन धो रही थी जब इसकी सास की बहन पोली वहां आई थी। इसकी सास ने न इसकी आमद पर बाग बाग हुई थी। वो पोली को फौरन कमरे में ले गई थी। वो दोनों जतनी करीब होकर बैठ गई थीं। ऐसा लग रहा था दुनिया पर मौजूद वो आखिरी जगह है और इस तरह बैठना मजबूरी। पोली अपनी बहू की सुनाओ, शमसी की सास सरगोशी में बोली थी, जिसका जवाब पोली ने एक भीनुक्कर सी शक्ल बनाकर देना जरूरी समझा था।
इस शक्ल का मतलब नैना को फौरन समझ आया था, वो मजीद करीब हुई थी। फिर तो हाथ मिलाओ, उधर भी यही हाल है। पूरी जादूगरनी है ये शमसी, मेरे शेर जैसे पत्थर को अपना गुलाम बनाकर रखा हुआ है। तुम शमसी को भूल जाओगी जब मेरी बहू की काली करतूतें देखोगी। हर वक्त खुश, हर वक्त खुश गुपियां मेरे बेटे के साथ, और तो और मेरा बेटा भी खुश रहता है। मजाल है जो माँ का जर्रा बराबर भी एहसास हो कभी जो लड़ के बीवी का मुनहमुत्ते पिन दे। हाय पोली, हम दोनों शरीफ बहनों की यह किस्मत कहाँ। ये बर्तन रोज शमसी ही धोती है। इसका जवाब नैना ने शक्ल बनाकर देने पर औतफा किया था, जिसका मतलब यस था। पोली को खास मजा नहीं आया था इस जवाब का, वो मजीद बोली थी। ये घर कितना गंदा हो रखा, लगता कोई काम ढंग से नहीं करती शमसी। मेरी नीवी का किया होता ना रिश्ता तो आज ये घर हारपक की मशहूरी में देखे जाने वाले लेटरीन की तरह चमक रहा होता। पोली ने चेहरे में मजीद बिल डालकर झुर्रियों में इजाफा करके हारर से भरपूर शक्ल बनाई थी। बेचारी शमसी जो कब से उनके गैबती माहौल को भंग करने के इरादे से अंदर आना चाहता थी, आज स्पीड मामूल से ज्यादा कम थी, शायद इसके एक्सीलेटर में मिसला था, तेल डालने वाला था। वो न्यू खान बस की तरह डब खड़ बे करती वहां पहुंची थी। वो फूली सांस लिए फौरन चारपाई पर ढेर हुई थी, जिसे चारपाई ने बेसाख्ता ओ में मर गई कहा था। आ गई मेरी शहजादी, में नैना से यही कह रही थी, बुलाओ मेरी शमसी को, मैं इसे शाबाश दूं, घर कितना अच्छे से साफ किया हुआ है। पोली फौरन बोली थी, खाला जाने दो, अच्छी तरह जानती हूं यहां कैसा जिक्र हो रहा था, मेरा ज्यादा मिसुनी ना बनूं अब। शमसी ने अपना पचास किलोग्राम की रान उठाकर चारपाई के अपर रखी थी। इसी वक्त शाह कुल अब्बाजी मारकर अंदर आया था, वो जल्दी में था। शमसी प्रिहान मुर्गी के डरबे के दरवाजे में फंस गई है, इसे आकर बाहर निकालो, मुर्गी ने अंडा देना है, वो फोकस नहीं कर पा रही प्रिहान की वजह से। शाह एक ही सांस में बोला था। प्रिहान को जरूरत किया थी उधर घुसने की। शमसी चीखी थी, जिससे पोली और नैना एक दूसरे को पकड़कर बैठ गई थी। वो कह रही थी, मैं वो महसूस करना चाहती हूं जो मुर्गी डरबे में करती है। इस बात पर शमसी अपने दोनों हाथ सीने पर मारते मारते खास आवाज निकाली थी। शाम का वक्त था, शमसी रोटियां बना रही थी जबकि बच्चे खाना खा रहे थे। जैसे ही रोटी बुनती मरहा गर्म गर्म अपने बहन भाइयों के आगे रख देती, वो एक एक निवाला खाकर उसका खात्मा कर देते। शमसी पिछले एक घंटे से लगातार ये काम कर रही थी, मगर बच्चे थे कि रुझ ही नहीं रहे थे। आखिर वो तंग आकर चीखी थी। लोगों के बच्चे दो फराज से ही नौ मामा नौ मामा करते हैं, एक तुम लोग हो जो दस दस रोटियां खाकर भी अभी तक तवे की तरफ देख रहे हो, कैसे बच्चे हो तुम लोग। शमसी ज्यादा भाव ना खाओ, कभी खुद को देखा है? जब तुम उन दो फराज खाने वाले बच्चे की मामा जैसी सिंगल पसली नहीं हो तो हम क्यों पेट भर कर ना खाना खाएं।
शमसी की सास ने न जो कब से छेबी लिए अपनी बारी की मुंतजिर थी फौरन बोली थी, ले ई ए शमसी, ये क्या कह रही है तू इन मासूम बच्चों को? उनका बाप अल्लुए लंबी जिंदगी दे, अभी मरा नहीं है, अल्लुए के फजल से मेरा वट्टू जिंदा है, अभी कमाओ पूत है वो कमाओ पूत। सास ने दांतों से आरी मुन से पौला पौला कमाओ पूत कहा था, जिससे शमसी को कच्ची ची चिड़ी थी। अम्मा तेरा वट्टू महज तेरे कुड़सत्तान का शहजादा है बस। तुम तो ऐसे कह रही हो जैसे वो किसी इदारे में एम डी हो। शमसी चल मुझे भी रोटी दे दे, ये देव के बच्चे नहीं रुझने, आज मेरे पेट में बिल पड़ गए हैं भूख से। बेचारी सास पेट दबाकर तड़प कर गोया हुई थी। देती हूं देती हूं मरहा, अब की रोटी अपनी दादी को देना, इसके बाद वाली पांच तुम खुद खाना और उसके बाद जो ग्यारह रोटियां पक्केगी उनमें एक वट्टू साहिब को देना मेरी छोड़कर। ये लो अब ये वाली अपनी दादी को डाल दो, मेरा मतलब है दे दो। शमसी मजाक के अंदाज में हंसी थी। हाँ हाँ यही औकात रह गई है मेरी, आज करती हूं बात वट्टू से। इस बात पर शमसी के हाथ पांव फूल गए थे। वो रोटी छोड़कर फौरन सास के पास आना चाहती थी, मगर फिर भी पांच मिनट लग गए। सास ने इस वक्त का भरपूर फायदा उठाया और रोटी खाकर प्लेट चाटी और ये जा वो जा। वो दिल बर्दाश्ता सी बच्चों के पास आकर बैठी थी। शमसी उदास क्यों हो? देखा नहीं तुम लोगों ने इस बूढ़ी शैतान को, अब वो वट्टू साहिब को एक की दो लगाकर बताएगी। शमसी ने एक पाव होंठ में वाबरशन पैदा की थी, जिसका मतलब था वो रोने वाली है। शमसी तुम आखिर क्यों डरती हो इस तीन फुटी वट्टू से जो बमुश्किल पैंतीस किलोग्राम का होगा? निब्रास ने मां की ढारस बांधी थी। वट्टू साहिब कहते हैं मैं तुम्हारे लिए उल्टा लटक कर बंदर बनकर खारिश कर सकता हूं, मगर मेरी मां को कुछ गलत नहीं कहना। जिस दिन मेरी मां का दिल दिखाया इसी दिन दूसरी शादी कर लूंगा, अपनी करनानी खाला की बेटी नवी से। वैसे शमसी है वो टेक पेस। शाह ने लोफर रेनी की रवायत कायम रखते हुए डकार मारते हुए कहा था। शाह मैं तुम्हें सुई मार कर तुम्हारी सारी हुआ निकाल दूंगी, फिर पे वो वो करते आसमान में कहीं दूर पड़े होगे। शमसी ने शाह को मोटी मोटी टांगों से पकड़कर उल्टा लटकाया था, जिससे इसमें गुदगुदी का फवारा छोटा था। अब सारे बच्चे रोटी से लबालब पेट पकड़े कहकी लगा रहे थे, जबकि शमसी परेशान सी दरवाजे की तरफ देख रही थी। इतने में वट्टू साहिब अंदर आए थे। आज हसब मामूल उन्होंने आते ही बच्चों को उल्टी कुलबबाजी का मुजाहरा नहीं करके दिखाया था। वो खामोश से अंदर चले गए थे। ये देखकर शमसी का माथा टनका था। बच्चों तुम लोग सो जाओ, मैं जरा बाकी की रोटी पक्का कर वट्टू साहिब को देख लूं। बच्चे आज कम खाना खाने की वजह से कमजोरी महसूस कर रहे थे। वो आज पैदल ही अपने कमरे की तरफ गौल की शक्ल लाइन बनाकर चल पड़े थे। शमसी ने बच्चों की गिनती पूरी की और अंदर जाने दिया। वो रोटी पक्का कर अंदर गई, जहां वट्टू मां के गोडे से लगकर बैठा शमसी को घोर रहा था। शमसी पे किसी मुस्कुराहट सजाई इसके पास गई थी। वट्टू साहिब आ जाएं, खाना खाते हैं। नहीं खाना में कोई खाना शाना वट्टू अपनी तरफ से चीख कर बोला था। शमसी को वट्टू के इस गुस्से पर जी जान से गुस्सा आया था। इसका दिल किया था इस वट्टू को पिम्बेरी बनाकर इतना गिवमाई इतना गिवमाई कि इसको अपनी फसादी माँ भूल जाए, मगर वो ये सिर्फ सोच ही सकती थी। अब कमरे में तो चली मेरे वट्टू। शमसी ने आंख मार कर वट्टू को गुमराह करने की कोशिश की थी, मगर आज वट्टू पहले वाला वट्टू नहीं रहा था जो सोने से पहले शमसी की टांगें दबाना अपना पैदाइशी फर्ज समझता था। वो बदल चुका था। शमसी की सास नैना जो कि सिर्फ साइज में नैना थी, अंदर से पूरी थी, वो आज अपनी तमाम शक्लों को स्लाइड शो में देखा रही थी। इसकी शक्ल बार बार बदल रही थी, बस किसी खौफनाक फिल्म की मौसीकी की कमी थी। शमसी ने वट्टू को एक हाथ में उठाया और वो खास आवाज निकालती हुई अपने कमरे में ले गई। सास के अंदर कोई चीज छन से टूटी थी, मगर वो नजर अंदाज करके रजाई ओढ़कर सो गई थी। आधी रात गुजर चुकी थी, मगर वट्टू साहिब मुन्ह बिसूरे चारपाई के नीचे शमसी से नाराज बैठे हुए थे। ये वाहिद जगह थी जहां शमसी झक कर वट्टू को दबोच कर बाहर नहीं निकाल सकती थी। आखिर वट्टू जी अब किस बात पर मजीद वट्टू हो गए हैं, बाहर आ जाएं, मुझे सख्त नींद आई है। शमसी ने पूरा मुंह खोल कर जमाई ली थी। मैं बाहर नहीं आऊंगा, आज से मेरे और तुम्हारे रास्ते अलग। वट्टू दोनों हाथ सीने पर बांधे अज़्म मुसम्मम लिए बोला था। अच्छा, जो आधा दर्जन मनी डायनासोरस पैदा किए हैं मुझसे उनका क्या होगा वट्टू जी? उनको नवी पाल लेगी। वट्टू ने फौरन जवाब दिया था। इस बात पर शमसी का गुस्सा आसमान को छूने लगा था। तो ठहर बोने जिनकी औलाद को डू, तुम्हें मैंने मजीद पदरा न किया तो मेरा नाम शमशाद उर्फ शमसी नहीं। शमसी ने मखसूस आवाज निकाल कर चारपाई हाथ में उठाकर पीछे फेंकी थी, जबकि वट्टू साहिब सर घुटनों में दिए आंख बंद करके तूफान गुजरने का इंतजार कर रहे थे। शमसी ने वट्टू को उठाकर पिट पर बैठाया था, वो गुस्से से चीखी थी। अब लो इस कलमुई नवी का नाम। खुद को आमिर लियाकत समझ लिया है, दूसरी शादी करेगा। इसकी पहली बीवी मुझ जैसी जसीम औरत होती तो वो उन बिलालरों फार्मी चूजियों से हरगिज शादी न करता। शमसी ने अपनी इस बात पर बड़ा सा मुंह खोल कर कहका लगाया था। शमसी बुर्ज खलीफा पर इमाट को कौन तरजीह दे सकता है, मगर तुम्हारा वट्टू मजबूर है, निहायत ही मजबूर। वट्टू की नाक से बाकायदा पानी आया था। शमसी नर्म पड़ी थी। क्या मजबूरी है आपको मेरी घीठी सरूअर? अम्मा ने मुझे दमुए दी है कि अगर मैं नवी को अपने जोड़ का हुसैन हम सफर नहीं बनाऊंगा तो वो मुझे लिकटोजिन डब्बे का दूध नहीं बख्शेंगी। इस बात पर शमसी ने अपने नथने फैला लिए थे।
अच्छा तो ये सारी साजिश इन दोनों बहनों सुनता बनता की है, तभी इस दिन दोनों मुंह जोड़कर एक ही नाक से ऑक्सीजन ले रही थीं। कल ही करती हूं बंदोबस्त, सुनता का भी और इस बनता का भी। खबरदार शमसी, जो तुमने मेरी माँ का कोई नाम रखा हो या इसके साथ कोई बदतमीजी का सोचा भी हो, मैं कद में छोटा जरूर हूं मगर अपनी माँ की शान में ये गुस्ताखी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगा। अच्छा वट्टू मेरे प्यारे राज दुलारे वट्टू। टू बी कंटिन्यूड। कस्में बड़ी नींद आई है शमसी ये कहते ही अगले लम्हे खर्राटे मारते सो चुकी थी, जिस पर वट्टू आहिस्ता आहिस्ता शमसी के पिट से नीचे उतरा और पैटी पर जाकर सो गया। सुबह शमसी बच्चों के लिए नाश्ता बनाकर वट्टू और नैना के पास आकर बैठी थी। शमसी ने बड़ी इज्जत से सास को आधा पराठा दिया था, जिस पर सास ने गधी की तरह मुंह चढ़ाया था। अम्मा ले खुद ही बात कर ले अपनी बहू से। वट्टू ने हीरोज की तरह इस बात की मुनासबत से अपनी टांग पर टांग रखने की कोशिश की थी, मगर वो पीछे को उलट गया था। सास ने उठाने की बजाय पराठे का बड़ा सा नवाला मुंह में डाले मुंह की आवाज निकाल कर शमसी को इसे उठाने का इशारा किया था। शमसी ने बेदिल्ली से इसे उठाकर बैठा दिया था। वट्टू अब छोड़ देना इस बात को, रात गई बात गई। वट्टू को ताव चढ़ा था, मगर इस बार वो चारपाई के सेंटर में होकर बोलना शुरू हुआ था। शमसी, मुझे तुमसे बस इस बात का जवाब ज़रूर है कि क्या मेरी कुत्ता है जो तुम इसको रोटी डालने का कह रही थी। शमसी को वट्टू की इस बात से ठंडे पसीने आए थे। नहीं, वो तो टंग स्लिप था, वरना मेरी ये क्या मजाल जो मैं आपकी अम्मा को ऐसा कहूं। वो वट्टू से मगलूब होकर बोली थी। नहीं, मतलब तो यही था तुम्हारा कि मेरी बूढ़ी मां कुत्ता है। नहीं वट्टू अब बिल्कुल गलत समझ रहे हैं। मैंने लफ्ज कुत्ता बोलने पर नवाला मुश्किल से निगल कर वट्टू को गुस्से से देख रही थी। फिर मतलब किया था रोटी डाल दो से तुम्हारा, क्योंकि रोटी तो घर के पालतू कुत्ते को ही डालते हैं, है ना अम्मा? वो मां से अपनी हिम्मत पर दाद वसूल करने की गरज से मुखातिब हुआ था। मां ने इसे खा जाने वाली नजर से देखा था। वट्टू को लगा मेरी बात में जोर की कमी रह गई है, शायद इसने फिर से शमसी की तरफ देखते हुए बात शुरू की थी। नहीं शमसी, तुम मान क्यों नहीं लेती कि तुमने मेरी मां को कुत्ता ही। इससे पहले कि वट्टू अपना जुमला मुकम्मल करता, मां ने इसे खींच कर थप्पड़ रसीद किया था, जिसके साथ ही वो लड़क कर जमीन पर जा गिरा था। वट्टू ने अपने चेहरे पर हाथ रखे मां की तरफ शिकायती नजरों से देखा था। क्या कुत्ता कुत्ता लगा रखी है तूने तीन फुटिये? मैंने शमसी को जलील करने को कहा था और तुम कब से उधर मेरे पहलू में बैठा मेरी मिट्टी पलीद कर रहा है। इसने साफ साफ नहीं कहा था, मगर तुम हो कि पहाड़ा ही बना लिया है। एक दूनी दूनी ती दो दूनी चार। नैना ने पौले मुंह से नर्म नर्म कहा था। इतना बुरा मुझे शमसी के दो कनाल पर मुहित मुंह से नहीं लगा था जितना तुम्हारे इस चटंक भर मुंह से। चल नस अब काम पर दफ हो, शक्ल गुम कर। सास के मुंह में गोया अल्फाज का रेला आया था। कुछ अल्फाज गाल के गोश्त से टुकड़ा कर बाहर निकलने की कोशिश में थे।
शमसी को आज अपनी सास दुनिया की अजीम औरत लग रही थी। वट्टू ने आंसू साफ करके शमसी की तरफ देखा था, जिसने चीची उंगली आगे करके कच्ची का साइन बनाया था। वट्टू ने बच्चों की तरफ देखा था जो अंगूठे नीचे की तरफ करके वट्टू को लूजर कह रहे थे। वट्टू ने आज फर्त जज्बात से मगलूब होकर खुद को नीचे की तरफ प्रेस किया था, जिस पर सब उसके इस नए फीचर पर हैरान हुए थे। फिर इसने खुद को ढीला छोड़ दिया था, जिस पर वो मेंढक की तरह उछल कर सीधा दरवाजे से बाहर निकला था। सुबह की साबकी के बाद वट्टू रात सबके सो जाने का इंतजार करके घर वापस आया था। वो सबसे पहले किचन कुछ खाने की गरज से गया था। आज कीमा गोश्त बना था जो शमसी की खास डिश और वट्टू की खास पसंद थी। वो प्लेट भर कर दो रोटियां लिए किचन के शलफ पर चौकड़ा मारे बैठ गया था। अभी पहला नौला ही लिया होगा कि दरवाजे में शमसी आई खड़ी थी। आ गए थे तो मुझे बता देते, खाना डाल नहीं, मेरा मतलब है निकाल देती। शमसी ने जल्दी से जुमला मुकम्मल किया था। तुम जाओ शमसी, मैं खाना खा कर आता हूं। वट्टू बड़ा सा नवाला लेकर भारी आवाज में बमुश्किल बोल पाया था। शमसी ने रिवर्स गियर लगाया था। वट्टू ने सुकून का सांस लिया था। आज इतवार का दिन था, सब घर पर थे। सारे काम निपटा कर शमसी बारीक ऊनग लेकर बैठी थी, जबकि वट्टू मियाँ बच्चों के साथ पकड़न पकड़ाई खेल रहे थे। दरवाजे पर दस्तक हुई थी। शाह ने दरवाजा खोला था और दोनों हाथों की उंगलियां मुंह में डालकर सीटी बजाई थी, जिस पर सब उसकी तरफ मुतवज्जे हुए थे। इसी लम्हे नवी में हो ना की अमृता राव की तरह लहक लहक कर अंदर आई थी। वट्टू जी के पीछे वायलिन बजाते हुए बोने लड़कों का टूला बना था। खास धन बजने लगी थी, जबकि साथ ही ठंडी हवा में बड़े बड़े पतझड़ के पते गिरना शुरू हुए थे। सब गायब हो गए थे। इस मौजूदा मंजर में सिर्फ वट्टू और नवी ही थे। हाँ, निबरास, शाहजल और गजलान तेज हवा में यहाँ वहां कुलबबाजी मारते नजर आ रहे थे। नवी ने वट्टू को फूल देने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया था। वट्टू फूल पकड़ने की बजाय भागकर शर्माता हुआ दरवाजे से जा लगा था। तड़ाक की आवाज पर वट्टू ने अपनी आंखें खोलकर पीछे देखा था। शमसी ने नवी के मुंह पर थप्पड़ जड़ा था। नवी मुंह पर हाथ रखे इंतकामी शक्ल बनाए शमसी को देख रही थी। वट्टू सिर्फ मेरा है शमसी, इसका वजूद तराशा ही मेरे लिए गया है। तुम क्या समझती हो कि तुम अजीब व गरीब बच्चे पैदा करके मेरे वट्टू को मुझसे, मुझ नवी से इसे छीनने में कामयाब हो जाओगी, और मैं मैं खामोश रहूंगी? नहीं, नहीं, हरगज नहीं। नवी ने वट्टू को खा जाने वाली नजरों से देखा था, जिस पर वट्टू मुर्गे की टोकरी के अंदर जा छुपा था। नवी, तुम्हारी अम्मा भी आई थी कल। तुम दोनों जितनी भी कोशिश कर लो मुझसे वट्टू को नहीं छीन सकते। वो उन सेहतमंद मोटे बच्चों का कलम कला बाप सालम बाप है, कोई मजाक नहीं। शमसी ने नथने फुलाए थे। मोटी औरत, ये तो वक्त ही बताएगा। नवी वापस जाने के लिए मुड़ी थी जब शाह ने बाप को इशारा दिया था। वट्टू यार बाहर आजा, नवी फुफ्फो जा रही है। नवी दस मिनट तक वट्टू की तरफ देखती रही, मगर किसी किस्म की हरकत न होने पर वो चल पड़ी थी।
रुक जाओ, नैना ने पौला पौला कहा था, जिस पर नवी ने फातिहाना नजरों से शमसी की तरफ देखा था। ये कमेटी के पैसे अपनी माँ को दे देना, कल भी वो ही मांगने आई थी नदियदी कहीं की। मुझे भी अम्मा ने वो ही लेने भेजा था, मगर मैं वट्टू में खो गई थी। खाला अपनी बहू बना लो ना, मुझे किस्म से बिल्कुल भी खिदमत नहीं करूंगी। खाला तेरी ए अपनों में ओआ हो जाए और सास फूफिया खाला हो तो ज्यादा ही जहर लगती है किस्म। चल निकल यहां से, बेशर्म ना हो तो मेरे वाओ छोटी अलिफ बड़ी छोटी हमजा पत्थर के पीछे क्यों पड़ गई है, मेरी भैंस जतनी बहू नजर नहीं आती तुम्हें। इस बात पर नवी ने नैना के हाथ पर हाथ मार कर कहका लगाया था। पोली ने आंख मार कर शमसी की तरफ देखा था, जिससे शमसी का दिल किया था सास पर चार पाई उल्टा दे इस नवी समेत, मगर वो गुस्सा पी गई थी। मैं बता रहा हूं अम्मा, मैं नवी से ही शादी करूंगा, चाहे जो मर्जी हो जाए। वट्टू टोकरी के नीचे से बोला था। वट्टू जी that's not fair, किया कमी रह गई थी मेरी मोहब्बत में। चुल्लू बच्चों, हम यहां एक सेकंड और नहीं गुजारेंगे। शमसी ने दरवाजे की तरफ चलना शुरू किया था, जबकि बच्चों ने पीछे से कलाबाजी मारकर उसका साथ दिया था। वट्टू टोकरी के नीचे से फौरन निकला था। अम्मा चल तू भी खिसक में जरा घटिया रोमांस कर लूं नवी के साथ। अरे तू भूल गया क्या, इस novel की राइटर जमीला जी हैं, रोमांस का तो सोचना वीना। अच्छा नवी, मैं तुम्हारे लिए फूल लेकर आता हूं, तुम तब तक मेरी अम्मा को बर्दाश्त करो। वट्टू शर्माता हुआ दरवाजे से बाहर निकला था। रात का वक्त था, नैना और वट्टू सोने लेटे थे। अम्मा आज तेरे पास ही सो जाता हूं, अपने कमरे में शमसी के बगैर मुझे डर लगता है। वट्टू मां के साथ वाली चारपाई पर लेटे हुए बोला था। लिख दी लानत वट्टू, इतने अरसे से तो जनानी के जोर पर उधर सोता था। अम्मा बात तो सच है, मगर बात है रुसवाई की। अब का जवाब ठीक हुआ, ये बाइक अब की हुई। चल विदा आया फहद मुस्तफ़ा कोल रख अपनी तीन पोहे वाली सी कुल्ली। इस बात पर वट्टू ने चारपाई में कुलबबाजी लगाई थी। वट्टू बंदे दी पत्थर बन जा, आराम से बैठ, मुझे बच्चे बहुत याद आ रहे। कौन से बच्चे अम्मा? वट्टू टांग पर टांग रखकर मसरूफ सा लेटे लेटे बोला था। तुम्हारी वो बोनी नस्ल, उनकी बात कर रही हूं। अब इस वक्त मुन्ना वेलवा मेरा वट्टू शमसी है नहीं, और मैंने वो लेतरूल करनी के तेरा अब्बा है कब्र से बोल पड़ेगा। अम्मा अब इतना भी उग्रेसो मत हो। अच्छा अम्मा, वो novels के लीड के किरदार, सॉरी अम्मा, नवी की खुशी में इस पिल्टोन का जहन से निकल गया था। हाँ, इस चिड़ी छिक्की के आने की देर है, तुम तो मुझे भी बोल देगा कौन है ये सड़ी हुई माई। खी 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 अम्मा, तुझे कैसे पता मैं यही लक़ब दूंगा तुझे। अम्मा मैं तो तेरा फैन हो गया हूं, आज से दिल पढ़ लेती है मेरी अम्मा। वट्टू माँ के गिले में बाहों का हार बनाकर मोहब्बत से बोला था। चल हिट कोडू कहीं के नहीं करती तेरी दूसरी शादी। नैना ने वट्टू को उठाकर नीचे मारा था।
अम्मा अच्छा सॉरी बताना कल ही करूंगी ना बात अपनी इस भिंडी बहन से। वट्टू ने खुशामदी अंदाज में कहा था। हाँ बात तो मैं कर लूं, वो मान भी जाएगी, आखिर कमाओ पूत है तो मेरा, मगर एक मसला है इस शमसी और मेरे पोतों और पोतियों का क्या होगा। शमसी तो किसी सूरत नहीं आने की, वो जिस्म से मोटी जरूर है मगर अक्ल से मोटी नहीं है। अम्मा मैं थोड़े दिन नवी के साथ खुश रहने के बाद मिना लाऊंगा, तेरी इस गेंडा बहू को कितना मना किया था ना कर मेरी शादी मेरी मर्जी के बगैर, मगर तुमने मुझ मजलूम की एक भी ना मानी। मैं कितना रोया था इस दिन हर कुलब्बाजी के साथ, मगर तुझे रहम न आया मेरे कद और उसकी गंभीर जसामत पर। वट्टू ने आखिर अपनी जसामत के हिसाब से छोटी बात की थी। अरे ये देखो कितने मीसुने हो तुम। तब तो शमसी का मोटापा देखकर ऐसी खुशी से बाछें खिल रही थीं जैसे बूरन ईद पर कुर्बानी करनी हो इसकी अम्मा वो कितने मन की होगी। कौन रोज ये बात पूछ पूछ कर खुश होता था, जरा बताओ मुझे बोने कहीं के। नैना सख्त बदमजा हुई थी। अम्मा मुझे क्या पता था तब उन बातों का, मैं तो तब बच्चा था। हाँ बच्चा था तभी बच्चों की आधी दर्जन फौज पूरी की तूने। वैसे जब तू हर वक्त शमसी के गिर्द पतंगा बना फिरता था लगता था पक्का आशिक है बीवी का, मैं तो तुझे पक्का रन मुरीद समझी थी, मगर तू तो बड़ा पक्का निकला वा उम्प्रेस की ताई कोडवा। नैना ने हाथ से बलाएं उतारते हुए कहा था। अम्मा हम मर्द जितने ज्यादा रन मुरीद शो करते हैं ना खुद को समझो इतने ही ज्यादा तंग हैं, बीवी से हम इतने ही ज्यादा टेरुक होते हैं। वट्टू यू मैन पवंडी बाज। यस अम्मा आपका ये जवाब भी ठीक हुआ, अब कौन सा डब्बा खुलवाना है? अब अगर तू इस संयुक्त डिस्कशन में मेरे करश का जिक्र किया तो डब्बे का तो पता नहीं पर तेरा सर खोल देना है मैंने वट्टू। अम्मा खुदा दी ना ले फहद मुस्तफ़ा तो मुझसे दो माह बड़ा है, तेरा करश किधर से हो गया वो? आज लग गया मुझे पता मैं तेरी वजह से पवंडी बाज हूं, वरना अब्बाहे को अल्लुए बख्शे वो तो पक्का रन मुरीद था। छुरी फेर ली, गर्दन काट दी अपनी, मगर दूसरी औरत की तरफ इक्के चेक के नहीं देखा। पत्थर मगर जो तूने अभी अभी रन मुरीद मर्द की डेफिनेशन बताई है फिर तो हाय में लुटी गई, टिरुक था वो भी। अम्मा मर गया अब्बा है, अब तो बख्श दे इसको, मैं बता रहा था कि कल जाऊंगा शमसी को मनाने, वैसे भी नवी को कोई एतराज नहीं, उसके उधर रहने पर आ जाएगी वो, इसके भाई खुद भैंसों के साथ खिले मैदान में सोते हैं, इसे कौन पूछेगा उधर, बल्कि मुझे तो डर है इसे भी कोई आला नस्ल की ऑस्ट्रेलियन भैंस ही ना समझ ले। ए अम्मा की शह है ये, शमसी भी पिट पर सुलाती थी अपने। वट्टू गमगीन हुआ था। पत्थर मुझे बच्चे बहुत याद आ रहे। चल अम्मा अब तो सैड ना कर, अवाम को फन्नी नाविल है ये। शमसी ये तुम्हारा आखिरी फैसला है? शमसी के अब्बाहे ने पूछा था। हाँ जी अब्बाहे जी, मैं बुशरा इकबाल जितनी मजबूत नहीं हूं, इसने इस बड़वे को मुआफ कर दिया था, सौतन बर्दाश्त कर ली, मगर मैं हरगज नहीं करूंगी।
शमसी ने भरी नाक से रोते हुए बोला था, जिस पर बाप ने उराहत वाली शक्ल बनाई थी। पत्थर पहले नाक खाली कर अपनी, मुझे उल्टी आ जाएगी तेरे इस बोने के चक्कर में। अब्बाहे जी मैं दुखी हूं बहुत। पत्थर दुख तेरा अपनी जगह ठीक है, मगर किस्म से दिल खराब हो रहा मेरा। उठकर नाक पोंजे और अपने बच्चों को देख, किचन में कुछ नहीं छोड़ा जब से हैं खाई जा रहे हैं, जरा देख लो बर्तन ही ना खा ले। अब्बाहे जी मैं नहीं जाना वापस, जितना मर्जी तंग हो जाए मुझसे और मेरे बच्चों से। नवासे नवासियां हैं वो, अब के इसके नाना और मामूवी का घर है, ये अपनी मर्जी से खा सकते हैं और खाएंगे भी, कोई नहीं रोक सकता मेरे मासूम बच्चों को। हाँ मैं बता रही हूँ अब्बाहे जी, मैंने वट्टू जी के साथ नहीं रहना अब। शमसी एक बार फिर गमगीन हुई थी। पत्थर वो वट्टू कर भी ले शादी तो कुछ नहीं कम हो जाना इसका, सच पूछ तो इसका मजीद कितना कम होगा, कुछ निकी जी जान दफ कर पत्थर शाहरुख पत्थर दी गिल नहीं याद तुझे। सुनो रीठा, बड़े बड़े देशों में ये छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। माहा मैं ममम। अब्बाहे जी अब जो मर्जी कहले में नहीं जाना वापस। शमसी जल्दी आओ, शाह आटे के ड्रम में गिर गया है। प्रिहान की आवाज किचन से आई थी। ले पत्थर कर ले बात, जा देख अपनी पांडा फोर्स को हैं ये बच्चे उधर रवेनी वाले। अब्बाहे ने अपना सर पकड़ लिया था। जा रही हूं अब्बाहे, मगर बता रही हूं वट्टू जी का चैप्टर क्लोज समझी अब। शमसी गजलान ने गैस का पाइप निक्का लाम दिया है, जल्दी आओ। आ रही हूं बोती रमीज राजा ना बन। बंद कर दे ये लाइव कमेंट्री, सबसे पहले तेरी जबान काटती हूं मैं तो टेर जा। शमसी ने किचन की तरफ चलना शुरू किया था। अब दस मिनट मजीद मिल गए थे बच्चों को कुछ मजीद करने के लिए। प्रिहान तुम्हें नहला दिया मैंने, अब ऐसा करो शाह को भेजो, एक वो ही रह गया है नहलाने वाला। शमसी ने बाल्टी में पानी बराबर करते हुए कहा था। प्रिहान ने भैंस की दम पकड़ पकड़ कर कहका लगाते हुए शाह को शमसी का पैगाम दिया था। दौर से वो भैंस का बच्चा ही लग रहा था। तुमने नहा लिया? वो फिर से भैंस की दम पकड़कर खुश होकर बोला था। हाँ खाला को तंग करना बंद करो, शमसी को आजकल हर वक्त वट्टू साहिब पर गुस्सा आया रहता है, निकल हम सब पर जाता है, अब जल्दी जाओ। प्रिहान ने बालों में ऊनक करते हुए शाह को मौके की नजाउत का एहसास दिलाया था। शाह ने शमसी की तरफ रुख करके कलाबाजी मारी थी। शमसी गुस्ल खाने में बैठी सोचों में गुम थी। शाह ने शमसी से पूछने की बजाय इसकी नज़र का ताकुब किया था जहां शमसी देख रही थी। वट्टू तौलिया लपेटे सहन में बैठा था और शमसी इसके सर में मालिश कर रही थी। शमसी तुम बहुत अच्छी हो। इस बात पर शमसी की मालिश में तेजी आई थी। वट्टू अब भी बहुत अच्छे हैं। शमसी के चेहरे में हया के सारे रंग नुमुदार हुए थे। शमसी, शाह ने शमसी के ख्याल का महवर तोड़ा था। शमसी तुम सेड क्यों होती हो, सब ठीक हो जाएगा। शाह ने शमसी की गोद में बैठकर उसको तसल्ली दी थी। वैसे शमसी बुरा ना मनाओ तो एक बात कह ही दूं, आज लगे हाथों।
शमसी ने सवालिया नजर से गोद में बैठे शाह को देखा था। वट्टू भी कोई चीज है याद करने वाली ए। इस बात पर शमसी ने शाह को आंखें दिखाकर इस पर पानी का मगा उल्टाया था। शमसी बच्चों को नहलाने के बाद खुद भी नहाकर अब सहन में बैठी बाल सिखा रही थी, जब इसकी भाभी जो कुछ दिनों के लिए अपने मैके गई थी दरवाजे से अंदर आई थी। वो शमसी और उसकी पांडा फोर्स को देखकर पीर पटकती अपने कमरे में गई थी। ये हथनी यहाँ क्या कर रही है? वो अंदर बैठे शमसी के भाई से मुखातिब होकर बोली थी। अरे बहन है वो मेरी तकलीफ में और किधर जाएगी। वो सीना तान कर बोला था। इसकी बीवी सदिया जो अपनी चादर उतार कर रखने वाली थी अब दोबारा ओढ़कर बोली थी। अच्छा तो जब तक ये यहाँ है मैं नहीं रुकूंगी, जब ये चली जाए तो आ जाना मुझे लेने। वो पीर पटक कर जिन कदमों आई थी उन्हीं पर वापस लौट गई थी। मैं नहीं रुकूंगी बड़ी आई। वो इसकी नकल उतार कर दोबारा अपने दूध के हिसाब में मसरूफ हो गया था। शमसी अपनी भाभी की आवाज सुन चुकी थी। वट्टू तेरी तो ऐसी की तीसी गैरत गई तेल लेने साडा हक अल्फायती रख। शाहप्रिहान गजलान जल और बाकी जो भी हो सारे जल्दी आओ, वट्टू के घर हिला बोलना है। शमसी ने बाआवाज बुलंद सबको पुकार कर कहा था। वो किसी फौज के सिपाही की तरह दस्ता बनकर शमसी के साथ चल पड़े थे। चिल्लू बंदर बनकर दिखाओ, नवी शर्मा कर बोली थी, जिस पर वट्टू कुर्बान होकर अब खुद को दोनों हाथों से कजे कर दुखा रहा था। नैना बैठी ये बंदर कुल्ली का तमाशा देख रही थी। दूर फुटी मुन्ह तेरा कोडवा लाख दी लानत, तुम इतने गिर जाओगे मैंने कभी सोचा भी नहीं था, एक छिपकली के लिए इतना पागल हो गए हो। नैना दूर बैठी कभी कानों को हाथ लगाकर तौबा करती, कभी लनतें भेज कर दिल टेंडा करती। इतने में शमसी खास आवाज निकाल कर दरवाजे पर आई थी। कोडू भाग कर दरवाजे के पीछे छप गया था, जबकि नवी नैना की पनाह में आ गई थी। चल नगोड़ मेरे पास ना आ भी नजर आई हो मैं तुझे। नैना ने नवी को खुद से अलग करते हुए नाराजगी से कहा था। खाला वो चल भाग, मेरी शमसी आ गई है, मैदान में है जमालो। नैना लूडी डालती हुई शमसी के पास आई थी। शमसी से सास को गोद में उठाकर प्यार किया था। बहुत याद किया तुम्हें मैंने तुम्हें शमसी, नैना ने पोलिसी जबान में कहा था। मैंने भी, शमसी ने सास को चूम कर कहा था। वट्टू समझ गया था नैना का शमसी की गोद में चढ़ने का मतलब नवी का चैप्टर क्लोज। नवी दरमियान में खड़ी थी, जबकि इसके अर्द गिर्द सारे बच्चे कलाबाजी मार मार कर इसे हरासा कर रहे थे। वो सहमी से वट्टू की तरफ देख रही थी जो टोकरी के नीचे से निकलकर बाहर आकर जोर से खानसा था। बच्चों ने अब अपनी कुलबबाजी का महवर वट्टू को बनाया था। वट्टू जी, नवी वट्टू का हाथ पकड़कर बोली थी। कोई वट्टू शटो नहीं, चिल्लू बाजी अपने घर जाओ। वट्टू ने अजली मर्दाना पेंतरा अपनाया था। बाजी, हाँ तुम क्या समझी थी मैं अपनी चार मन की बीवी छोड़कर तुम दो किलो की लड़की से शादी रचा लूंगा।
चुल्लू मेरी घर की सेहतमंद जन्नत वापस आ चुकी है, तुम अपने दिल से मेरा ख्याल नोच कर उखाड़ फेंको, भूल जाओ मुझे, भूल जाओ मुझे एक खूबसूरत ख्वाब समझकर। वट्टू दीवार पकड़कर खुद को सबीहा खानम समझकर जज्बात में आकर बोल रहा था। नवी रोती हुई वहां से चली गई थी, जबकि वट्टू अब शमसी की तरफ बेशर्म सा देख रहा था, जिस पर शमसी ने इसे दोनों हाथों से मुंह चढ़ाया था। शमसी रात नन्नी के साथ पिलटोन समेत सुई थी। बच्चों को अपने पास सोया देखकर दादी पौला पौला मेरे संडे हाय में सदक़े मुसलसल कह रही थी। शमसी को आज काफी दिनों बाद अपने घर में सुकून की नींद आई थी। अब कद में जरूर गट्ठे हैं वट्टू साहिब, मगर मेरा सुकून आपके साथ से ही है। शमसी ने खर्राटा रोक कर शर्मा कर सोचा था। आज बच्चे भी ज्यादा पर सुकून सुवी थे। सुबह सास के उठने से पहले ही शमसी नाश्ता बनाकर सास के पास लेकर आ गई थी। मेरी शमसी तुझे बहुत ज्यादा मिस किया मैंने। सास को जी जान से अपनी सेहतमंद बहू पर प्यार आया था। जाने दे उम्मी, मैं कितना भी आपका कर लूं, आपकी बहन की बेटी वो पोली आपको मुझसे ज्यादा अजीज है, वरना आप मुझे कभी भी जाने ना देती। शमसी ने नाक को रगड़ कर कहा था। ऐसी बात नहीं है शमसी, वो तो राइटर ने बस कहानी में टोस्ट डाला था, वरना मैं तो बहुत ही अच्छी सास हूं। नन्नी ने दांतों से आरी मुन्ह मुस्करा कर दिखाया था। अच्छा उम्मी, मैं एक बात बता रही हूं, हाँ मैं वट्टू साहिब को मुआफ कोई नहीं करना, ना ही कोई काम करना है उनका। शमसी ने दोपट्टा मरोड़ कर कहा था। इसी वक्त वट्टू बनियान के साथ धोती पहने वहां टांगें कजैता आया था। उम्मी मेरी चारपाई इतने दिनों से झड़ी नहीं है, सारी रात मुझे चीजें काटती रही है। वट्टू बोल मां को रहा था, मगर नजर हुनूज शमसी पर अटकी हुई थी। शमसी अपने दो मरले के चेहरे पर हाथ रखकर खिसियानी हंसी हंसी थी। अम्मा तो बड़ी दिलकश लग रही है आज। वट्टू ने मां को जेब डालकर शमसी की तरफ देखकर कहा था। शमसी का चेहरा शर्म से ब्राउन हुआ था। अच्छा तेरा अब्बा भी ऐसे ही मुझे पट्टा लिया करता था। नन्नी ने अपना पिटरा खोला था। मैं कमरे में जा रहा हूं अम्मा, मुझे आधे सेकंड में नाश्ता चाहिए बस, मुझे नहीं पता अम्मा। वट्टू फन की मौड में अपनी नाराजगी की धमकी देकर बोला था, जिस पर नन्नी ने इसकी गर्दन में जेम पर जड़ा था। मां को नस्तोर जिन समझ लिया है क्या, आधे सेकंड में तो वो भी हाथ खड़े कर लेगा कोडवे। अम्मा में ज्यादा जज्बाती हो गया था, अब बंदा जज्बाती भी नहीं हो सकता, हद है वैसे अम्मा। वट्टू पीर पटक कर जाते हुए दरवाजा की आगे हुई कुंडी में जा बजा था, जिससे इसके सीने पर चोट लगी थी। शमसी उठकर उसकी तरफ बढ़ी थी और पांच मिनट पैंतालीस सेकंड में इसके पास पहुंची थी। इसने वट्टू को उठाकर झलोनगी में डालकर चुप करवाया था। वो अब भी इससे बुरी तरह खफा थी, वो बोली अब भी नहीं थी। वट्टू अपने हाथ एक सीने और दूसरा आंखों पर रखकर शमसी को देख रहा था। शमसी ने दिल ही दिल में अपनी अहमियत पर अल्लाह का शुक्र अदा किया था।
शमसी जल्दी से हमें नाश्ता दे दो वरना हमसे बुरा कोई भी नहीं होगा, और कानून ने आपको चारों तरफ से जो घेर लिया है मैं वो भी बहुत अच्छी तरह देख रहा हूं। हम मम शाह खुद को गुंडा समझकर वट्टू साहिब को देखकर कुलबबाजी मारकर बोला था, चल पत्थर खबरदार जो तुमने कानून को अपने हाथ में लेने की कोशिश भी की हो तो। वट्टू ने शाह को डांट कर कहा था, जिस पर शाह ने वट्टू को एक तेज झूला दिया था। शमसी उठकर शर्माते हुए किचन की तरफ गई थी। जब तक सारे बच्चे हाथ मुंह धोकर चारपाई पर बैठते शमसी भी किचन में पहुंच गई थी। अब बच्चे नाश्ता कर रहे थे। वट्टू दरवाजे में खड़ा एक टांग हिलाता शमसी को ताड़ रहा था। नन्नी ने इसको देखकर आढ़े हाथों लिया था। चल ये ओछी हरकतें छोड़ दे वट्टू, बच्चे भी साथ ही गए थे, उनको तो मजाल है जो तुमने पूछा हो। अम्मा शमसी को कहो ना मुझसे बात करे। वट्टू ने मां की खुशामद की थी। अच्छा तुम ऐसा करो, बाजार से शमसी के लिए कोई तोहफा लेकर आओ, ऐसे नहीं बात करना बनता इसका, बच्चों आखिर नो किसकी है। नन्नी ने फखर से कहा था। अम्मा पर क्या लाऊं? मेरी मानो तो पहिए ला दे। शमसी उन पर आसानी से पूरे घर में फर्राटे भरती ये शोवो है वो शोवो है करती फिरेगी, वक्त भी बच जाया करेगा इसका, और हो सके तो किसी डॉक्टर के पास ले जा कर उसके मोटापे का कोई इलाज करवा देख तो अब तो सांडों में भी सांड लगने लगी है। नन्नी ने मुखलिसाना मशवरा दिया था। अच्छा अम्मा अपनी बहू को बोल मुझे नाश्ता दे। वट्टू कमरे की तरफ जा रहा था। नन्नी गुस्से से बोली थी, जब उधर सब कर रहे हैं नाश्ता लगा हुआ नाश्ता छोड़कर ये तू कमरे में किधर जा रहा है? नन्नी ने वट्टू के अरमानों पर पानी का ड्रम डाला था। वो धोती संभालता बच्चों के साथ आ बैठा था। शमसी ने अचार की की एक फांक निकाल कर वट्टू के पराठे पर रखी थी, जिस पर वट्टू शर्मा कर इतना टोस्ट हुआ कि वो चारपाई से नीचे लाड़क गया। जब तक वो ऊपर आता गजलान वो पेड़ हाथ में पकड़े चूस रहा था। वट्टू ने उम्मीद भरी नजरों से शमसी को देखा था जो बना अचार दिए किचन की तरफ मोड़ काट चुकी थी। अब इसका वापस आना इतना ही नामुमकिन था जितना नवाज शरीफ का पाकिस्तान आना। वट्टू अब खाली पराठा चाय के साथ खा रहा था। सब बच्चों को छह इब्बी कप और प्लेटें चाटता देख वट्टू ने आखिरी चांस के तौर पर किचन का रुख किया था, जहां शमसी बैठी बर्तन धो रही थी। वो शमसी के कंधे पर जाकर दोनों पांव आगे लटका कर बैठ गया था। शमसी का शर्मा शर्मा कर बुरा हाल हो रहा था। आज हफ्ता हो गया था, शमसी ना ही वट्टू से बोली ना ही उसके कमरे में गई। वट्टू सख्त परेशान था। यही वजह थी कि अब वो रूटीन से ज्यादा कलाबाजियां मारने लगा था। इसके दोस्त इसके इस बदलाव से बहुत तंग थे। वो ब्रेक टाइम में खाना ऑर्डर करते वट्टू कलाबाजियां मार मार बार बार खाने की टेबल से खुदकशी की कोशिश करता।
आखिर उन्होंने बात से कहकर इसे चंद दिन की छठी पर भेज दिया था। वट्टू की शेव काफी बढ़ चुकी थी। वो कुलबबाजी मारकर दरवाजे से अंदर आया था। शमसी बच्चों की चड्डियां सीने के लिए मशीन लेकर बैठी थी। नन्ही सिली हुई चडूहे में अलिस्टिक डाल रही थी। वट्टू ने नम आंखों से शमसी को देखा था, मगर शमसी ने इसको देखकर चेडी के नाप पर फोकस किया था। अम्मा ये चेडी तो काफी बड़ी नहीं काट दी आपने। शमसी ने चेडी को हाथ में फैलाकर उसके आड़ से वट्टू को देखा था। शमसी ये इस बेवफा वट्टू की है। नन्नी ने बेवफा इतना नर्म कहा था, एक पिल को शमसी का दिल किया वो नन्नी के मुंह में घुस जाए और उसको चम कर ले। वट्टू अपने शर्ट के बटन बेदर्दी से खोलकर अंदर आ गया था। शमसी ने सिक का सांस लिया था। हाँ मैंने भी प्यार किया है, हम यार हैं, तुम्हारे दिलदार हैं, तुम्हारे हमसे मिला करो, हमसे मिला करो, कोई शको अगर हो हमसे गल्ला करो, पर तुम मिला करो। हाँ मैंने भी प्यार किया है। वट्टू के कमरे से बुलंद आवाज में इस गाने की आवाज आई थी। वो खुद जालीदार खिड़की में खड़ा नम आंखों से शमसी को देख रहा था। इसका तो आज मैं सर पौला करती हूं, कल पहला रोजा है और उसको देखो कोई पूछ दस नहीं की कि क्या क्या लाना है, अभी आती शमसी में। नन्नी एक सेकंड में वट्टू के पास कमरे में गई थी, जहां वट्टू पंखे से साथ रस्सी लटका रहा था। वट्टू कोडू में हंगर लाकर का देती हूं, उसके साथ लटको। नन्नी ने चप्पल उतार कर इससे वट्टू की खूब दुर्गत बनाई थी। उम्मी अब क्या करने आई हैं, novel खत्म हो रहा है, मजाल है तो कोई एक सीन भी मेरा रोमांटिक शमसी के साथ होने दिया हो, बस फौरन आ जाती हैं, आप अपनी बहू को भेजें, उनका सीन था ये। वट्टू ने चप्पल मां से छीनते हुए कहा था। अच्छा वट्टू रमजान का सौदा लाने वाला है, मैं लिस्ट बनवाती हूं शमसी से, फिर जाके ले आओ। अजीब किस्म की उम्मी है अब भी। वैसे उम्मी बेटा तुम्हारा पैया लेने की तैयारी में है और तुम मुझे सौदे की लिस्ट मरते मरते भी थमा रही हो, जैसे मैं मर के कब्रिस्तान नहीं किसी सपर से तोड़ जा रहा हूं। वट्टू ने देवदास की तरह धोती ठीक करते हुए दुख से कहा था। वो तेरा जाती मामला है, कोडवे रन मुरीद चलनस। अगर रस्सी लंबी है तो कीनची पैटी के छाड़ के नीचे पड़ी है। कल गजलान ने शाह का थोड़ा सा कान काट दिया था, तब से शाह का जिंदगी का मकसद कीनची ढूंढ कर अपना बदला पूरा करना है। बस इसी से छपाई है। जा अम्मा जा, इस तन फुटी वट्टू को अकेला छोड़ दे। वट्टू ने हाथ जोड़कर कहा था। जा रही हूं हन्हा। नन्नी जा चुकी थी, अब वो शमसी से लिस्ट बनवा रही थी। दो मन आटा, दस किलो नमक, दो मन आलू, एक मन प्याज, एक मन बेसन, आधा मन लाल मिर्च पुसी हुई, बीस किलो हल्दी, एक कार्टन की चिप। अम्मा बस।
शमसी ने नन्नी को फाइनल चीजें गिनवाई थीं। ऐसा कर एक सालम भैंस का गोश्त और एक पूरा पिंजरा मुर्गी भी लिख दे लगे हाथों हाथ शमसी बच्चों इफ्तारी फिर रुज के कर लिया करेंगे। नन्नी ने गोया दादी होने का फर्ज निभाया था। ये लिख दिया अम्मा। शमसी ने लिस्ट नन्नी को पकड़ाई थी। नन्नी कमरे में गई जहां से इसकी चीख सुनाई दी थी। शमसी परेशानी में पांच मिनट और भी ऐड कर लेती थी उठने में। इसने किसी हेरोइन की तरह अपनी पचास किलो की टांग चारपाई से नीचे रखी थी। वो बावजूद कोशिश के भी पंद्रह मिनट से पहले कमरे में नहीं जा पाई थी। अंदर का मंजर देखकर शमसी के पैरों में से जमीन निकली थी। वट्टू रस्सी गिले में डाले बेहोश पड़ा था। नन्नी इसे मुसलसल चपड़ मार कर होश में लाने की कोशिश कर रही थी। तेरे होते अम्मा मर लिया मैंने, रस्सी से बच गया हूं मगर तूने इन थप्पड़ों से जरूर मार देना है मुझे। वट्टू गुस्से से उठकर कमरे से बाहर आ गया था। वो जाते जाते रोती हुई शमसी को देख चुका था। सहन में जाते ही इसकी नजर नवी पर पड़ी थी जो हसब आदत गोला गंदा बनकर आई थी। क्या हुआ मेरे वट्टू जी को? जानो ने थाना था है। नवी को लोहा गर्म लगा था। जानो थाना था अजहर फांक ले। None of your business miss Navi. वट्टू ने सारा गुस्सा बेचारी नवी पर निकाला था। तुम जैसी औरतों की वजह से हम शरीफ मर्दों के घर खराब होते हैं। वट्टू ने कुलब्बाजी मारकर कहा था। जब जानती हो छह छह बच्चों का बाप हूं फिर क्या यहां आम लेने आती हो तुम, आखिर शर्म हया है कि नहीं? नवी का रंग उड़ गया था। पहले ही मेरी शमसी मुझसे बात नहीं कर रही, ऊपर से तुम फिर आ गई। वट्टू चीखा था। इसकी आवाज पर शमसी भी बाहर आ चुकी थी। इसे रुज के अपनी आखिरी मोहब्बत वट्टू पर प्यार आया था। नवी पीर पटकती जा चुकी थी। वट्टू अपने कमरे में जा चुका था। शमसी ने नन्नी की तरफ देखा था। जा मेरी धी में नहीं आती, कर लो तस्वीर बगैरती तोड़ोड़ दुआ लोका दे रिकॉर्ड। नन्नी की इस बात में छपी हाँ को शमसी ने फौरन समझ लिया था। वो दूसरे गिर पर अंदर अपनी खास आवाज निकालती जा रही थी। वट्टू जी खुशी से कलाबाजियों पर जोर दिए हुए थे। इससे पहले कि शमसी अंदर जाती सारे बच्चे स्कूल से आ चुके थे। नन्नी ने अजली सास पूना निभाते हुए इस बार सारे बच्चों को अंदर भेज दिया था। अब बच्चे बाप के साथ बांदर कल्ला खेलने की फरमाइश कर रहे थे, जिस पर वट्टू ने शमसी की तरफ देखा था, जिसने इस बात में शर्मा कर सर हिला दिया था। शमसी लिस्ट में आधा किलो चूहा मार दवाई ऐड करने बाहर आई थी, क्योंकि उनकी देखा देखी चूहे भी ज्यादा दवाई खाने लगे थे। सुबह पहला रोजा था। शमसी को सहरी की तैयारी भी तो करनी थी। वो तीन थाल आटा गूंदने बैठ गई थी। You are my everything W T O Z. Shamsi ने आहिस्ता से कहकर हया के सारे रंग समेट लिए थे। अगर आपको novel पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।